नमस्कार जी, मैं मंजू और आप सब कैसे हैं? आज मई की तेरह तारीख है और बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है। मेरे जहाँ जो कल का टेम्परेचर था वो 45 डिग्री सेल्सियस था और इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ रही है। पर चलो, काम तो गर्मी में होते रहने हैं। तो मैं अपने बहन भाइयों को बताऊंगी कि जिनके यहाँ ये सनफ्लावर के जो फूल सूख रहे हैं, जब बीज तैयार हो गया है तो किस तरह से उन्हें इनको कलेक्ट करना है। तो जो फूल आपको जिन पे आपने सीड कलेक्ट करने हैं, ऐसे इस तरह का फूल आपने नहीं लेना है और ना ही ऐसे जिस तरह से मैंने ये बताए हैं तोड़ के आपको रखने हैं। तो मैंने तो तोड़ के इसलिए रखे हैं क्योंकि बाहर बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही थी तो वीडियो बनाने का मन नहीं कर रहा था। फिर मैंने सोचा कि ये अच्छे से इनको मैं समझा देती हूँ। और मेरे यहाँ तो चिड़ियाँ जो हैं इनको जो इनके सीड हैं वो बिल्कुल छोड़ नहीं रही हैं। और मैंने अपने तरीके से फिर फूल पे कुछ पॉली बैग बांध के रखा है कि उसको ताकि सीड मेरे पक सकें। तो आपने जो ये जैसे फूल ये तो अभी खिल ही रहा है तो इस तरह से तोड़ना नहीं है, ना ही इस तरह से तोड़ना है। तो सीड बनाने के लिए इनके फूलों को आपने जो ये बीच वाला हिस्सा होता है इसको फूल के ऊपर ही सूखने देना है आपने, इसको निकालना नहीं है। तो ये जितने भी ये इसके ये चीज़ होती है सेंटर वाली जो इसके नीचे, अभी तो ये कच्चा है, ये इसके नीचे जो है ये जितने ये बने होते हैं उतने ही ये सीड तैयार हो रहे होते हैं। ये तो अभी कच्चा फूल है तो ये नीचे इसके ये सीड जैसे ये देखा आपने, ये सीड कच्चा सीड, ये सीड ढेरों सीड तैयार होते हैं। तो ये जितने ये लगे होते हैं ऊपर उतने ही सीड तैयार होते हैं इसके। और ऐसा भी नहीं है कि इस तरह से अगर ये कच्चे अभी ये पूरी तरह से सूखा नहीं है तो इसको निकाल के आपने तोड़ लेना है और तोड़ के सुखाना है। पौधे पर ही आपने इसको अच्छे से ड्राई होने देना है। मैं तो सिर्फ दिखाने के लिए आपको लेके आई हूँ कि पता नहीं मेरे यहाँ बच भी पाएंगे कि नहीं, क्योंकि चिड़ियाँ कुछ छोड़ नहीं रही हैं। तो ये जैसे चिड़ियों ने ये खाली कर दिए हैं, यहाँ से ये पूरे सीड निकाल दिए हैं उन्होंने। तो ये कुछ इसके ये ड्राई हो चुका है काफ़ी कुछ। ये तो अभी हरे हैं, अभी कच्चे सीड हैं ये सफ़ेद रंग के जो अभी ये बन रहे हैं। और ये काफ़ी कुछ जो है ये पक गए हैं, ये काले हो गए हैं, ये ऐसे ऐसे ये तैयार सीड। तो ये जितने भी ये इसके ये ऊपर के हिस्से हैं, ये रोए हैं इनके, हर एक रोए के नीचे एक एक सीड है, तो ढेरों सीड होते हैं ये। ये मैं आपको बताती हूँ ऐसे, ये इस तरह से ये ऐसे खोला और ये ये देखो सीड, ये पूरे सीड ही सीड है, ये ये सीड ही सीड है, ये आपको दिख रहे हैं ये सीड, ये देखिए ये सीड है पूरे ब्लैक कलर के ये सारे।
तो बस ये ऐसे चुन लेने हैं आपको। पर ये इसको जो है, ये तो अभी काफ़ी कुछ ये हमारा जो सीड है तैयार हो गया है, पक गया है, पर इस तरह से भी नहीं आपने चुनना है। आपने इसको जो है बिल्कुल ड्राई होने देना है। जब ये पूरा सूख जाए फिर आपने निकालना है। तो ये जो सीड है, ये चीज़ जो है पूरी सूख जाती है और ये ब्लैक ब्लैक सीड जो है ये इस पे नजर आने लगते हैं। तो इस तरह से ये सीड होते हैं इसके ये ये। तो अगर करना क्या है आपने इसको बचाने के लिए, तो मैंने तो पॉलीथीन बैग ऊपर बांध दिया छेद करके। ये देखिए सीड कितने, इतने ढेरों सीड इसमें तैयार होते हैं ये। तो ये पूरे चिड़िए मेरे खाई जा रही हैं सारे, वो छोड़ ही नहीं रही हैं। तो मैंने सोचा इससे पहले कि वो पूरा ही ख़त्म कर दें तो मैं अपने बहन भाइयों को तरीका बता दूं कि इस टाइम जो ये सीड तैयार हो रहे हैं तो बस इनको लेके फिर आपने थोड़ा सुखा लेना है, धूप या छाया में कहीं भी सुखा लो और फिर किसी एयर टाइट डिब्बे या पॉलीथीन बैग में डाल के रख देना है। तो मैंने कैसे बांध रखा हुआ है, ये भी, ये ऐसे भी नहीं तोड़ने हैं आपने, ऐसे भी, क्योंकि ये तो मैंने दिखाने के लिए लाई हूँ। ये इस तरह से, ये बिल्कुल नहीं, बिल्कुल ड्राई हो जाए। तो ऐसे अब जब मेरे बहन भाइयों के यहाँ ये फूल लग रहे होंगे तो अगर वो इस तरह से हरे भरे होंगे तो वो अगर सोचें कि अब अगर तोड़ के वो ऐसे रख लेते हैं उनके सीड तैयार हो जाएंगे, तो वो फिर गलत तरीका है। तो इनको पौधों पर ही पकने दें, अच्छे से पकने दें, ये पूरे अच्छे से इनको पकने दें। तो ये कच्चे ऐसे ना तोड़ें, अभी ये कच्चे हैं तो ये सिर्फ दिखाने के लिए। तो मैं ऊपर अभी आपको प्लांट दिखाती हूँ अपना और मैंने कैसे उसको बांध रखा हुआ है पॉलीथीन बैग से। ये रात का टाइम होने लगा है, रोशनी अभी कम है। तो ये मेरे यहाँ खूब सारे फूल खिल रहे हैं, पर जैसे जैसे ये तो अभी खिलना भी आज स्टार्ट ही हुआ है, तो जैसे जैसे ये जो है इनकी लाइफ जो ख़त्म होने लगती है और सीड तो साथ के साथ नीचे इस पे, इस गोल वाले हिस्से में तैयार होते हैं। तो ये काफ़ी कुछ इसमें तैयार हो गए हैं। तो चिड़ियाँ खाई जा रही हैं। फिर मैंने ऐसे पॉलीथीन बैग इसको ऐसे बांध दिया है, ये आप देख पा रहे हैं, और इसमें मैंने छेद ये कर दिए हैं। ये आपको बीच में फूल दिख रहा होगा और सीड भी ये दिख रहे होंगे। तो मैं खोल के ही आपको बता देती हूँ। तो जो मेरे बहन भाइयों को परेशानी आ रही है तो एक मिनट ज़रा। तो ये ये देखिए, ये सीड जैसे ये फूल पे तैयार हो रहा है और चिड़ियों ने ये आधा यहाँ से ये ये खाली कर दिया है। तो अब उनसे बचाने के लिए मैंने ये पॉलीथीन बैग बांधा है और ये सीड ये ये देख पा रहे हैं काले, ये काफ़ी कुछ पक गए हैं। तो अब ये पूरा ड्राई हो जाएगा फिर मैं इसे निकालूंगी। तो मैं इसी तरह से जो अभी पॉलीथीन बैग मैंने खोल दिया, एक हाथ से मेरे को मुश्किल हो रहा था तो मैं इस पर बांध दूंगी। तो इतने फूल आ रहे हैं इसमें, खूब सारे इस पर फ्लावर बर्ड्स भी ये लग रहे हैं बहुत सारे, और दूसरे प्लांट्स पे भी मैं दिखाती हूँ, इतने बड़े बड़े फ्लावर बर्ड्स आ रहे हैं।
ये मेरे दूसरे प्लांट पे भी ये मैंने ट्रांसप्लांट कर दिया थे, इस पे तीन प्लांट लगे हुए थे, तो अब एक एक कर दिया तो बड़े हेल्दी फ्लावर बर्ड्स आना स्टार्ट हो गए हैं, क्योंकि एक प्लांट को अच्छी खुराक मिल रही है। तो होप करती हूँ कि आप जो मैंने जिस तरह से आपको बताया है, निकालना सिखाए हैं, तो उस तरह से जब पूरी तरह से प्लांट पे अगर ड्राई हो जाते हैं तो फिर आप फूल को तोड़ लीजिए और सीड निकाल लीजिए। तो उससे फिर आपके सीड जो हैं अगले टाइम के लिए तैयार हो जाएंगे, फिर आप खूब सारे प्लांट्स बना सकते हैं। तो वैसे भी ये जो सनफ्लावर होता है तो ये पूरे सीज़न में ग्रो हो जाता है, साल भर ये लग जाता है। नमस्ते जी, शुक्रिया।